दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 8 history सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 9 के पार्ट सेकंड को डिस्कस करने वाले हैं। और यार अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट फर्स्ट को नहीं देखा है, उसको नहीं समझा, तो जाओ एक बार पहले उसको समझ लो, तभी आप आगे कंटिन्यू करना और उसको अच्छे से समझ पाएंगे आप, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम स्टार्ट करने वाले हैं मीनवाइल से, और कल मैंने आपको इससे पीछे इस पिक्चर को शो किया था, इसके बारे में आपको बातें बताई थी। अब यहाँ पे कहते हैं meanwhile the Congress split in 1907, the moderate were opposed to the use of boycott, they felt that it involve the use of force. अब यहाँ पे यार बताते हैं आप सभी को कि भाई जो आपका जैसे जैसे समय अब आगे गुजरा तो आपका 1907 का टाइम हमारे पास आ पहुंचा, और इस टाइम पे जो आपकी कांग्रेस थी वो दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो गई। एक तो थे आपके मॉडरेट लीडर्स और एक थे आपके एक्सट्रीमिस्ट। अब जो मॉडरेट लीडर थे वो बिल्कुल अपोजिट थे आपके एक्सट्रीमिस्ट के, क्योंकि यार वो मतलब कि जो अंग्रेजों का बहिष्कार करना होता है उनके खिलाफ, यानी कि भाई हमें लड़ाई करनी है, फाइट करनी है, फोर्स यानी फोर्स का इस्तेमाल करना है, तो जो मॉडरेट लीडर थे वो इसके खिलाफ थे, यानी कि लड़ाई झगड़े के खिलाफ थे, और जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो इसके समर्थन में थे। तो ये कुछ यहाँ पे डिवाइड हुआ। अब आगे बोलते हैं, after this split the Congress came to be dominated by the moderates with Tilak followers. कि भाई आपकी यहाँ पे जैसे ही कांग्रेस बट गई तो जो मॉडरेट लोग थे उन्होंने काफ़ी डोमिनेट किया कांग्रेस को। उसके बाद जो Tilak followers functioning from outside, और जो तिलक के आपके फॉलोवर थे वो बाहर से फंक्शन कर रहे थे। The two groups reunited in 1915। अब ये जो दो ग्रुप्स आपकी कांग्रेस के बटे थे ये दोनों के दोनों आपके दोबारा से जुड़ गए दिसंबर 1915 के अंदर। कब डिवाइड हुए थे? 1907 के अंदर। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब यार आगे बोलते हैं, next year the Congress and the Muslim League sign the historic Lucknow Pact and decided to work together for representative. अब उसके अगले साल इन लोगों ने क्या किया, जो आपकी मुस्लिम लीग थी उसके साथ में भी एक ट्रीटी साइन कर ली, और भाई यहाँ पे कांग्रेस और मुस्लिम लीग मिलके अब एक बन गई, ठीक है। अब आगे कहते हैं गवर्नमेंट इन the country, कि भाई हम दोनों मिलके अब देश के अंदर हम गवर्नमेंट को चलाएंगे। अब नेक्स्ट हमारे पार्ट जो हमारे पास टॉपिक आता है वो कहता है the growth of mass nationalism, कि भाई अब एक बहुत बड़े स्केल के ऊपर राष्ट्रवाद की मतलब की जो भावना थी लोगों के अंदर आने लगी। After 1919 the struggle against British rule gradually became a mass movement involving peasant, tribal, students and women in large number and occasionally factory worker as well. Certain business groups to begin to actively support the Congress in 1920s. Why was this so? अब यहाँ पे बेसिकली आप सभी को बातें बताता है कि भाई जो आपका 1919 तक आपका जो स्ट्रगल अभी शांति मतलब कि बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कभी कुछ कर दिया, कभी छोटा सा कुछ कर दिया, अभी छोटे छोटे स्केल पे वो चीज़ें चल रही थी आपके। अब एकदम से इतने बड़े स्केल पे वो लोग करने लगे कि भाई जो आपके किसान लोग थे, आपके जो ट्राइबल लोग होते हैं यानी कि जो जंगल वगैरह के अंदर रहते हैं या फिर जिनको हम बोलते हैं आपके जो मतलब कि जंगल वगैरह के एरिया के अंदर जो लोग घूमते हैं वो वाले लोग। उसके बाद आपके जो स्टूडेंट्स हो गए, वुमेंस हो गई, जो आपके लोग फैक्ट्रियों के अंदर काम करते हैं वो हो गए, कुछ बिजनेसमैन हो गए, सभी मिलके आपके कांग्रेस को सपोर्ट करने लगे 1920s के अंदर। अब ऐसा क्यों हुआ, आपको क्या लगता है? चलो यार उसको भी स्टडी कर लेते हैं अब यहाँ पे। तो अब यहाँ पे बोलता है the first world war altered the economic and political situation in India, कि भाई जैसे ही आपका पहला वर्ल्ड वार हुआ तो जो हमारा इंडिया था इसके अंदर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल दोनों सिचुएशंस में काफ़ी ज़्यादा बदलाव हमें देखने को मिले। It lead to a huge rise in the defence expenditure of the government of India, और इसकी वजह से जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी, उसका यार डिफेंस के ऊपर खर्चा बहुत एकदम से बढ़ गया। The government is in turn increase taxes on individual incomes and business profits. अब यहाँ पे यार अगर खर्चा गवर्नमेंट का बढ़ेगा तो गवर्नमेंट के पास आखिरकार पैसा कहाँ से आता है? अब सभी को पता है वो हमसे क्या लेते हैं, टैक्स लेते हैं। तो उन लोगों ने टैक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा कर दी। अब ज़्यादा टैक्स लगाने लगे वो लोग, आपके जो किसान लोग थे उनके ऊपर भी, जो लोग बिजनेस से प्रॉफिट कमाते हैं उनके ऊपर भी। फिर कहते हैं increased military expenditure and the demand for war supplies lead to a sharp rise in prices which created great difficulties for the common people. कि भाई अब आखिरकार क्या होने लगा कि भाई बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ी आपकी मिलिट्री के वर्ल्ड वॉर की वजह से, और उसी वजह से जो चीज़ों की कीमतें थी, जो पहले लोग दाम देते थे, अब वो दाम आपके बहुत ज़्यादा आसमान को छूने लगे। तो यार ऐसा कुछ यहाँ पे सीन हुआ, ठीक है। अब कहता है on the other hand business groups reaped fabulous, एक मिनट इसको हटाते हैं, fabulous profit from the war. As you have seen chapter 7, the war created a demand for industrial goods and caused a decline of imports from the other countries into India. So Indian industries expanded during the war and Indian business groups began to demand great opportunity for development. अब यहाँ पे बेसिकली बताते हैं कि भाई हमने चैप्टर 7 के अंदर भी इस बात को स्टडी किया था कि फिर इस वजह से क्या हुआ कि जो बाहर से इंडिया के अंदर अब इंपोर्ट आते थे अब वो आने आपके बंद हो गए, कम होने लगे, जिस वजह से जो इंडिया के अंदर बिजनेस था उसने काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी यहाँ पे लिया आपके वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, और चीज़ों की जो कीमतें थी वो भी बढ़ी। अब आप ये भी यहाँ पे जान चुके हैं, ठीक है। अब चलो आपके पास अब निकल के आती है एक मज़ेदार एक्टिविटी जो कि कहती है find out which countries fought the first world war. आप इस बात का पता लगाओ कि जो आपका पहला विश्व युद्ध था यानी कि वर्ल्ड वॉर 1 था, वो कितने देशों के साथ में और कितने देशों ने मिलकर लड़ा था। अब यहाँ पे बताते हैं आगे, the war also led the British to expand their army, villages were pressurised to supply soldiers for an alien cause. अब यहाँ पे बेसिकली बताते हैं कि वो लोग कि भाई यहाँ पे इस वजह से क्या होने लगा, जो गवर्नमेंट थी यानी कि जो ब्रिटिश लोग थे उनके पास यार सिपाहियों की भी कमी होने लगी, तो सेना में भर्ती करने के लिए उनको ज़्यादा सिपाही की जरूरत पड़ने लगी। इस वजह से उन्होंने जो गाँव के लोग थे उनको प्रेशराइज किया कि भाई आप हमारे पास सोल्जर्स की सप्लाई कीजिए, कैसे भी कीजिए, हमें सप्लाई चाहिए, ठीक है। फिर बताते हैं a large number of soldiers were sent to serve abroad. और फिर उन लोगों ने बहुत ज़्यादा संख्या में सिपाहियों को भेजा उनके पास विदेश के अंदर लड़ने के लिए। Many returned after the war with an understanding of the ways in which imperialized power were exploiting the peoples of Asia and Africa with a desire to oppose colonial rule in India. अब यार यहाँ पे यार बहुत सारे जो वहाँ से आपके युद्ध में से सिपाही हार के आए यार, मतलब कि जो भी फाइट करके आए, मतलब कि कोई हारा तो कोई जीता, जो भी वहाँ पे हुआ, तो जो वहाँ से लौट के आपके जिंदा वापस आ पाए, तो वो इस बात को समझ चुके थे, इस रियलिटी को, कि भाई ये जो कॉलोनियल रूल है बहुत सारे लोगों को यहाँ पे उनकी कंडीशंस को ख़राब करा है। जो लोग अफ्रीका के अंदर हैं, एशिया के अंदर हैं, उनकी काफ़ी कंडीशन यहाँ पे ख़राब हो रही है इस कोलोनाइजेशन की वजह से। अब आगे बताते हैं, furthermore in 1917 there was a revolution in Russia, कि भाई 1917 के अंदर हमें आपका रशिया के अंदर एक रिवोल्यूशन देखने को मिला। अब वो क्रांति क्या थी? News about peasant and worker struggles and the idea of socialism circulated widely, कि वही वहाँ पे आपका एक आइडिया चल रहा था लोगों का, पीजेंट जो लोग हो गए आपके, जो वर्कर हो गए, कि भाई वो सभी लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, आपके आइडियाज़ को डेवलप कर रहे हैं सोशलिज्म के, जो कि आपका बहुत दूर दूर तक फैला। इंस्पायरिंग इंडियन नेशनलिस्ट, और उसने बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया यहाँ पे जो हमारे इंडियन नेशनलिस्ट थे इनको। अब यार बात आती है दी एडवेंट ऑफ गांधी, यानी कि गांधी आपके अब आने वाले हैं, तो यार अब और मज़ा आएगा, ठीक है। अब कहते हैं it is in these circumstances that Mahatma Gandhi emerge as a mass leader, कि भाई ये वो टाइम था जब आपके जो महात्मा गांधी थे वो एक बहुत बड़े मास के लीडर के रूप में सामने निकल के आए। As you know Gandhi ji aged 46 arrived in India, कि भाई जब गांधी जी इंडिया के अंदर आए थे तो उनकी उम्र जो थी वो 46 साल थी, आपको पता होना चाहिए। इन 1915, और हम कब की बात कर रहे हैं, 1915 की, यानी कि 1915 की, जब वो साउथ अफ्रीका से लौटे थे। Having led Indians in that country in non-violent marches against the racist restrictions, he was already a respected leader known internationally. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई उसने यहाँ पे इंडिया के अंदर आने के बाद काफ़ी सारी मूवमेंट चलाई जहाँ पे आपकी बिल्कुल हिंसा को वो लोग फॉलो करते थे, यानी कोई हिंसात्मक कार्य यहाँ पे वो लोग नहीं करते थे। और साथ में बताते हैं कि भाई वो पहले आपके मतलब इंडिया में आने से पहले भी आपके जो इंटरनेशनली अगर हम बात करें तो एक रिस्पेक्टेड लीडर के रूप में काम कर चुके थे। His South African campaigns had brought him in contact with a various type of Indians, Hindus, Muslim, Parsis, Christians, Gujarati, Tamil and North Indians and the upper class merchant, lawyers and the workers. अभी हमें बताते हैं कि भाई जब इन्होंने साउथ इंडिया के अंदर एज अ लीडर काम किया बहुत साल, तो यार जो इनके साथ में ना बहुत सारे मतलब कि इंडियंस के साथ में इनकी मुलाकात हुई, जैसे कि आपके हिंदू हो, मुस्लिम हो गए, पारसी हो गए, क्रिश्चियन लोग हो गए, गुजराती, तमिल, आपके नॉर्थ इंडियन हो गए, अपर क्लास मर्चेंट हो गए, या फिर अगर लायर की जो आपके वकील होते हैं उनकी बात करें, या फिर वर्कर की, तो मतलब कि काफ़ी सारे लोगों के साथ में पहले मिल चुके थे, बैठ चुके थे, तो इन्हें काफ़ी तजुर्बा हो चुका था लाइफ का। फिर बताते हैं Mahatma Gandhi spent his first year in the India travelling throughout the country की भाई आने के बाद गांधी जी ने पहला साल यानी कि पूरा फर्स्ट ईयर अपना पूरा भारत को अच्छे से घूमा, देखा कि भाई आखिर कहाँ क्या सिचुएशन है और कैसे क्या यहाँ पे लोगों के साथ में सब कुछ हो रहा है, ठीक है। फिर बताते हैं understanding the people, their needs and the overall situation की भाई यहाँ पे ये चारों तरफ घूमे, इसने समझा कि लोगों को आखिर क्या चाहिए, वो क्या डिमांड कर रहे हैं। His earliest intentions were in local movements in the Champaran, Kheda and Ahmedabad where he came in contact with the Rajendra Prasad and the Vallabh Bhai Patel. अब हमें बताते हैं कि भाई इसने अपनी जो स्टार्टिंग की लोकल मूवमेंट चलाई, यानी कि छोटे छोटे स्केल के ऊपर मूवमेंट चलाई, वो चलाई थी आपकी यहाँ पे खेड़ा के अंदर, आपकी चंपारण के अंदर, आपकी अहमदाबाद के अंदर। और उसी के दौरान ये कंटेक्ट में आए आपके राजेंद्र प्रसाद के साथ में और आपके जो वल्लभ भाई पटेल थे उनके साथ में। फिर बताते हैं in Ahmedabad he led a successful mill worker strike in 1918। और फिर इसी के साथ 1918 के अंदर इन्होंने अहमदाबाद के अंदर आपकी मिल वर्कर की स्ट्राइक चल रही थी उसको सफल कराया। फिर यार आप इस फिगर को ध्यान से देखिए जो कि आपकी फिगर 6 है, यहाँ पे बता रखा है आपको founder of the Natal Congress Durban South Africa 1895 कि भाई ये आपके फाउंडर लोग हैं आपकी नाटल कांग्रेस के, जो कि आपकी साउथ अफ्रीका के अंदर थी, 1895 की आपकी पिक्चर है। In 1985, along with the other Indians, Mahatma Gandhi established the Natal Congress to fight against racial discrimination. Can you identify Gandhi ji? He is standing at the center in the row at the back wearing a coat and a tie. अब यहाँ पे बेसिकली आप सभी को बताता है कि भाई देखो यार इस पिक्चर को आप ध्यान से देखो, ये पिक्चर आपकी है नाटल कांग्रेस की। और नाटल कांग्रेस आपकी क्या थी कि भाई जो महात्मा गांधी जी थे ना आपके साउथ अफ्रीका के अंदर, उन्होंने एक ग्रुप बनाया था कि भाई जो यहाँ पे मतलब कि अफ्रीका के अंदर होता क्या था कि कुछ लोग काले होते थे, कुछ गोरे होते थे, तो इनके में रंग भेद की नीति वहाँ पे होती थी। तो गांधी जी ने जब उसके विरुद्ध लड़ने के लिए यहाँ पे नाटल कांग्रेस को बनाया तो ये उसकी पिक्चर है। साथ में यहाँ पे बता रखा है कि भाई आप गांधी जी को यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करिए आखिरकार वो कहाँ हैं। तो इन्होंने कहा है कि वो पीछे खड़े हैं, लाइन के सेंटर में खड़े हैं और उन्होंने टाई डाली है और कोट डाला है। तो मेरे ख्याल से गांधी जी ये होने चाहिए आपके ये वाले, ठीक है। बाकी आपको कौन से लगते हैं आप कमेंट करके मेरे को बता सकते हैं या फिर खुद से आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर सकते हैं। बाकी चलो यार अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब हमारे पास निकल के आता है दी रॉयलट सत्याग्रह। तो देखते हैं यार ये आपकी क्या मूवमेंट थी। तो यहाँ पे बताते हैं in 1919 Gandhi ji gave a call for a Satyagraha against the Rowlatt Act that British had just passed, कि भाई आपका 1919 के अंदर गांधी जी ने विरोध किया आपके रोलेट एक्ट का, जो कि अंग्रेजों ने उसी टाइम पे पास किया था। लेकिन यार एक मिनट, इसको बताने से पहले मेरे को ये लाइन बतानी थी, एक मिनट ये मिस हो गई। Let us now focus in some details on the movement organised between 1919 और 1922। तो चलो यार अब एक थोड़ा सा फोकस करते हैं 1919 से 1922 के बीच में जो कुछ मूवमेंट गांधी जी ने चलाई उनके ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले यार हमने यहाँ पे पढ़ लिया रोलेट एक्ट के बारे में। अब बताते हैं the act curbed fundamental rights such as the freedom of expression and the strengthen police power. Mahatma Gandhi, Muhammad Ali Jinnah and the other felt the government had no rights to restrict people basic freedoms. They criticized the act as devilish and technically. Gandhi ji asked the Indian people to observe 6 April 1990 as a day of non-violence opposition to this act. अब यहाँ पे आप सभी को बेसिकली बताता है कि भाई आपको देखो यार, मैंने पहले ही बता रखा था कि उन अंग्रेजों ने यहाँ पे हमारे ऊपर रोक लगा रखी थी कि भाई यहाँ पे आपके पास कोई एक्सप्रेशन नहीं है, यानी कि आप खुला अखबार में कुछ भी नहीं बोल सकते गवर्नमेंट के विरुद्ध। साथ में जो पुलिस है उसके पास बहुत कम पावर थी उस टाइम पे। तो जो गांधी जी थे, मोहम्मद अली जिन्ना थे और भी बहुत सारे आपके लीडर्स थे, उनका यही मानना था कि भाई ये जो एक्ट है ये बिल्कुल आपका डेविलिश है और आपका ट्रेनिकल है, इसको हमको यहाँ से हटाना होगा और तभी यहाँ पे अच्छी चीज़ हो पाएगी। तो उसके साथ यार इन्होंने इसको हटाने के लिए यहाँ पे रखी डेट आपकी 6 अप्रैल 1919 और यहाँ पे कहा कि भाई इस दिन हम यहाँ पे अपोज करेंगे इस एक्ट का, लेकिन अहिंसक तरीके से, यानी कि हमें कोई लड़ाई झगड़ा वहाँ पे नहीं करना है। As a day of humiliations and prayer, और उसको हम मनाएंगे एक ह्यूमिलिएशन और एक प्रार्थना के रूप के दिन के रूप में। एंड हड़ताल, हम वहाँ पे स्ट्राइक करेंगे। यार यहाँ पे हड़ताल आपका हिंदी वर्ड यूज़ कर रखा है इन लोगों ने, लेकिन स्ट्राइक होता है आपका यहाँ पे। फिर बताते हैं satyagraha sabhas were set up to launch the movement. तो फिर यहाँ पे आपकी सत्याग्रह सभा हुई, यानी कि बहुत सारे लोगों की मीटिंग होने लगी इस एक्ट को लॉन्च करने के लिए, ठीक है। तो चलो यार अब आगे देखते हैं। फिर यहाँ पे आपने जो पीछे पिक्चर देखी, चलो मैं उसको दोबारा दिखाऊंगा आपको। कहता है उसके बारे में कि भाई the walled compound in which General Dyer opened fire on a gather of people, the people are pointing to the bullets marks on the wall। अब यहाँ पे बता रखा है आप सभी को कि इस पिक्चर को आप ध्यान से देखिए, देखो यार अब ध्यान से इस पिक्चर को। अब यहाँ पे आपको कुछ ऐसे निशान दिखाई देंगे, एक मिनट मैं दिखाता हूँ। तो ये देखो यार, देखो एक तो आपका ये हो गया, रेड कलर लेते हैं तब दिखाई देगा आपको, ये रहा। देखो एक ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। यहाँ पे सभी लोग आपको इशारे करके बता रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो यार बता रहे हैं कि भाई यहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए थे मीटिंग करने के लिए कि भाई यहाँ पे यार हमें ऐसे ऐसे मूवमेंट चलानी है, ऐसे सत्याग्रह हम लोग करेंगे। तो यार उनके ऊपर फायर वगैरह करते हैं जनरल डायर ने, जिससे कि बहुत सारे लोग मारे गए थे। तो आज भी वहाँ पर गोलियों के निशान हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो बाकी चलो यार अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यार आगे आप सभी के पास निकल के आती है एक्टिविटी जो कि कहती है find out about the Jallianwala Bagh massacre, what is Jallianwala Bagh, what authorities were committed there, how were they committed. कि भाई आपके जलियांवाला बाग के अंदर बेसिकली क्या हुआ था, क्या अथॉरिटी हुई थी, क्या कुछ सीन हुआ था, उसके बारे में आप खुद से पता लगाने की कोशिश करो, एक बार सोचो उसके बारे में। फिर कहता है the Rowlatt Satyagraha turn out to be first all Indian struggle against the British government through it was largely restricted to cities. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई आपका जो रोलेट सत्याग्रह था वो पहला हमारा स्ट्रगल था अंग्रेजों के विरुद्ध आज़ादी पाने के लिए, और ये आपका बहुत बड़े स्केल पे हुआ, लेकिन ये आपका सिर्फ शहरों तक ही सीमित था, यानी कि गांव वगैरह के जो एरिया होते हैं वहाँ पे ये आपका ज़्यादातर हमें ज़्यादा सक्रिय नहीं देखने को मिला। फिर बताते हैं in April 1919 there were a number of demonstrations and hartals in the country and the government used brutal measure to suppress them. कि भाई यहाँ पे उसके बाद जो आपका अप्रैल 1919 आया वहाँ पे आपके बहुत सारी हड़ताल हुई, मतलब कि गवर्नमेंट के खिलाफ हुई, मतलब कि और बहुत सारी ऐसी चीज़ों को यहाँ पे किया गया और जिनको रोकने की कोशिश भी की गवर्नमेंट ने। फिर बताते हैं the Jallianwala Bagh atrocities inflict by the General Dyer in Amritsar on Baisakhi. और यहाँ पे इसी चीज़ को रोकने के लिए बैसाखी के दिन जब लोग इकट्ठे हुए थे आपके जलियांवाला बाग के अंदर, तो जनरल डायर ने उनके ऊपर फायर कर दिया। 13 अप्रैल की बात है ये आपकी। फिर बताते हैं where a part of this repression on learning about the massacre Rabindranath Tagore expressed the pain and anger of the country by renouncing his knighthood. अब हमें बताते हैं कि इस बात से यार दुखी होकर मतलब कि क्रोधित होकर रविंद्रनाथ ने यहाँ पे नाइटहुड वर्ड का यूज़ किया। फिर नाइटहुड का मतलब यहाँ पे आपको समझाते हैं और कहते हैं an honour granted by the British crown for exceptional personal achievements और पब्लिक सर्विस। कि भाई ये जो नाइटहुड था ना, कि मतलब कि नाइटहुड का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ कि भाई जो यार ब्रिटिश लोग हैं वो मतलब कि यार उनके पास हमारे इंडिया को रूल कर रहे हैं, उनके पास इतनी पावर है, तो यार उनके सम्मान में कहा जाने वाला। लेकिन यहाँ पे रविंद्रनाथ जी ने कहा कि आप रिनाउंसिंग कर दो इसका नाइटहुड को, कि भाई आप इसको त्याग दो इस वर्ड को, क्योंकि आपके ऊपर सूट नहीं करता, आपने ऐसे लोगों के ऊपर अटैक किया जलियांवाला बाग के अंदर। तो ये कुछ बात है यहाँ पे, ठीक है, अब क्लियर है तो चलो अब आगे देखते हैं। फिर बताता है during the Rowlatt Satyagraha the participant try to ensure that Hindu and Muslim were united in fight against British rule. कि भाई इस दौरान लोग ये कोशिश भी कर रहे थे कि भाई जो हिंदू हैं और मुस्लिम लोग हैं वो एक साथ एक दूसरे के साथ में मिलकर एक अच्छी पावर बनाएं और साथ में मिलकर अंग्रेजों के साथ में लड़ने की कोशिश करें। This was also the call of Mahatma Gandhi who always saw India as a land of all people who lived in a country, Hindu, Muslim and those of the other religions. मैं हमें बताते हैं गांधी जी का भी यही मानना था कि वह भी सभी लोगों को इंडियन की नज़र से देखते थे, वो ये नहीं देखते थे कि भाई हिंदू हैं मुस्लिम हैं ये क्या किसी और धर्म का है, यानी कि सभी लोग एक हैं, हम सभी इंडियन हैं, हमारी यही आइडेंटिटी है। फिर बताते हैं he was keen that Hindus and Muslim support each other in any just cause. कि भाई यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम को एक साथ काम करना पड़ेगा अंग्रेजों से लड़ने के लिए, तभी हम सक्सेसफुल हो पाएंगे, ठीक है। अब यार बारी आती है आपकी Khilafat agitations and non cooperation movement की, कि भाई खिलाफत का क्या सीन था आपका और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट क्या थी। अब यहाँ पे बोलते हैं the Khilafat issue was one such cause. In 1920 the British imposed a harsh treaty on the Turkish Sultan और खलीफा। अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई खिलाफत इशू आपका एक बहुत बड़ा इशू था 1920 के अंदर। बेसिकली हुआ क्या कि जो ब्रिटिश थी ना, उन्होंने एक ट्रीटी थोप दी, मतलब जो तुर्की सुल्तान थे उनके ऊपर या फिर जिनको खलीफा भी बोलते हैं उनके ऊपर। People were furious about this as they had been about the Jallianwala massacre. Also, Indian Muslims were keen that the Khalifa below to retain control over Muslim sacred places in the erstwhile Ottoman Empire. अब यहाँ पे बेसिकली बताते हैं कि यार बेसिकली हुआ क्या, कि चलो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ इसको, कि भाई जो आपकी खिलाफत मूवमेंट थी यार वो भी एक बहुत बड़ी मूवमेंट थी। 1920 के अराउंड यहाँ पे क्या हुआ कि अंग्रेजों ने एक ट्रीटी थोप दी इनके ऊपर कि ये जो तुर्की सुल्तान थे और खलीफा लोग जिनको कहा जाता था उनके ऊपर एक ट्रीटी थोप दी इन्होंने। आपकी खलीफा और जो ये तुर्की सुल्तान हैं दोनों एक ही हैं। फिर बताते हैं कि भाई इस वाली बात को लेकर और पहले जो आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसको लेकर, इन दोनों बातों को लेकर लोगों के अंदर पहले से ही काफ़ी दुख था, मतलब कि काफ़ी दुख और हो गया जब ये बात हुई। और जो मुस्लिम धर्म के लोग थे वो चाहते थे कि भाई यहाँ पे इनको फ्री कर दिया जाए, यानी कि इनके ऊपर कोई यहाँ पे चीज़ थोपी ना जाए, क्योंकि यार ये उनके धर्म की मतलब मान्यता है। और वो चाहते थे कि भाई जो हमारा ईस्टर वाइल ये ओटोमन एम्पायर है ये फ्री होना चाहिए, ये अपने अनुसार चलना चाहिए। फिर बताते हैं the leader of Khilafat agitations Muhammad Ali and Shaukat Ali now wished to initiate a full-fledged non-cooperation movement. अब यहाँ पे यार आपके जो शौकत अली थे और मोहम्मद अली थे, यानी कि इस खिलाफत मूवमेंट के लीडर, उन्होंने चाहा कि भाई हम भी अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट करेंगे। Gandhi ji supported their call and urged that the Congress to campaign against Punjab wrongs, Jallianwala Bagh massacre, the Khilafat wrongs and the demand Swaraj. अब यहाँ पे फिर उन्होंने कांग्रेस को कहा कि भाई आप एक काम करो कांग्रेस, यहाँ पे आप जो भी आपके पंजाब के अंदर गलत हुआ है या आपके जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ है, साथ में जो खलीफा लोगों के साथ में गलत गलत हुआ है, तो इसके खिलाफ आप दोनों के खिलाफ यहाँ पे अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाओ और साथ ही डिमांड करो अंग्रेज़ों से स्वराज की। स्वराज का मतलब होता है कि भाई हमें आज़ादी दो, ठीक है। फिर बताते हैं the non cooperation movement gained momentum through 1920 और 1921 की टू। और आपकी जो यहाँ पे खिलाफत मूवमेंट थी उसके अंदर 21 से 22 के बीच में आपका काफ़ी हमें पावर देखने को मिली। फिर बताते हैं thousands of students left government controlled schools and colleges. Many lawyers such as the Motilal Nehru, C.R. Das, C. Rajagopalachari and the Asaf Ali gave up their practices. अब यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई बहुत सारे बच्चों ने स्कूल छोड़ दिए, बहुत सारे जो आपके वकील थे जैसे कि मोतीलाल नेहरू हो गए, CR दास हो गए, यहाँ पे आपके सी राजगोपालचारी हो गए, असफ अली हो गए, इन्होंने अपने यार जो ये काम करते थे अपने काम को छोड़ दिया।
British titles were surrendered and legislature boycotted. हमें बताते हैं कि जो ब्रिटिश लोगों ने, अंग्रेज लोगों ने टाइटल दे रखे थे लोगों को, उन्होंने वो भी त्यागना स्टार्ट कर दिए। People lit public bonfires of foreign cloth. और यहाँ पे बताते हैं कि उन्होंने भाई पब्लिक में जाके जो यहाँ पे फॉरेन से कपड़े आते थे उन सभी को आग लगा दी थी। Import of the foreign clothes fell drastically between the 1920 1922। अब लोगों ने विदेशी लोगों का कपड़ा भी पहनने से मना कर दिया और ये चीज़ आपकी बहुत डिमांड घट गई इंपोर्ट्स की 20 से लेकर 22 के बीच में। But all this was merely the tip of the iceberg. Large part of the country were on the brink of a formidable revolt. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई ये तो सिर्फ आपका छोटा सा टुकड़ा था एक बड़े आइसबर्ग का, लेकिन अभी पूरा देश ऐसे एकदम साथ में नहीं हुआ था और सारे देश में ये चीज़ें नहीं होने लगी थी, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास टॉपिक आता है the eternal law of suffering. तो चलो यार इसको भी स्टडी कर लेते हैं फटाफट से। अब यहाँ पे बोलता है what did Mahatma Gandhi mean by the ahimsa. अब यार यहाँ पे जो आपकी अहिंसा थी इसके मतलब महात्मा गांधी का क्या था, यानी कि भाई नॉन वॉयलेंट, यानी कि आपको कोई उग्र रूप यहाँ पे नहीं, मतलब कि कोई फाइट वगैरह नहीं करना। देखो यार चलो इसको आपको अच्छे समझाता हूँ मैं। देखो यार अब ये आप हो, ठीक है, और ये आपका कोई एनिमी लगा लो, आपने इसके साथ में फाइट की, इसको अच्छे मतलब कि आपने अच्छे से पिटाई कर दी इसकी, तो आपने क्या किया यहाँ पे वॉयलेंस की। एक यार आप मार पिटाई ना करते तो वो क्या होती है आपकी नॉन वॉयलेंस। तो बस ये डिफरेंस है इनके बीच में, अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आगे बोलते हैं how could ahimsa became the basic of struggle. This is what Gandhi ji said, non violence come to us through doing good continually without the slightest expectation of return. कि भाई यहाँ पे अहिंसा का मतलब गांधी जी बताते हुए कहते हैं कि भाई इसका मतलब होता है कि भाई हमें सिर्फ अच्छा काम करते जाना है, जबकि हमें कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना है कि हमें बदले में ये चीज़ मिलेगी। That is indispensable lesson in non violence in South Africa I succeed in learning. यहाँ पे बताते हैं कि गांधी जी ने ये बात साउथ अफ्रीका के अंदर अपना सीखी थी जब उन्होंने वहाँ पे मूवमेंट्स को चलाया था, ठीक है। अब बताते हैं the eternal law of suffering as the only remedy for undoing wrong and injustice. It mean positively the law of non-violence. You have to be prepared to suffer cheerfully at the hands of all and the sundry, and you will wish ill to no one and not even to those who may have wronged you. Mahatma Gandhi. हमें बताते हैं कि भाई इसका मतलब ये है कि आपको किसी के साथ में भी अहिंसा नहीं करनी है। अगर कोई इंसान आपको मारता भी है या आपके साथ कुछ बुरा करने की कोशिश करना तो आपको रिटर्न में उसके साथ में बुरा नहीं करना है, यानी कि आपको रिटेलिएट नहीं करना। रिटेलिएट का मतलब होता है कि बदला नहीं लेना है अपना, ठीक है। उसके बाद बारी आती है पीपल इनिशिएटिव्स की कि भाई अब लोगों ने क्या इनिशिएटिव लिए। तो यहाँ पे बताता है in many cases people resisted British rule non violently, कि भाई बहुत सारी जगह पे यहाँ पे लोगों ने मतलब कि आपके इसको नॉन वॉलेंटरी तरीके से फॉलो किया, यानी कि अहिंसा का इस्तेमाल किया। In other different classes and groups interpreting Gandhi ji call in their own manner protest in ways that were not in accordance with his ideas. लेकिन बहुत सारे आपकी जगहों पर इस बात को नहीं माना गया, इसके अकॉर्डिंग बातों को नहीं समझा गया। In either case people link their movement to local grievances, कि भाई दोनों तरीकों से, लेकिन लोगों की जो मूवमेंट थी वो एक लोकल तरीके से थी और दोनों की यहाँ पे मतलब कि अंग्रेजों के खिलाफ थी टोटली मूवमेंट। उसके बाद चलो आपको एग्जाम्पल की हेल्प से इसको अच्छे से समझाते हैं। एग्जाम्पल की बारी आती है तो ये रहा आपका। सबसे पहले हमें बताते हैं कि in Kheda Gujarat Patidar peasants और organised non violent campaigns against the high land revenue demand of the British. In coastal Andhra and interior the Tamil Nadu liquor shops were picketed. In the Guntur district of Andhra Pradesh, tribals and the poor peasants staged a number of forest satyagraha, sometime sent their cattle in forest without paying grazing fee. अब यहाँ पे बेसिकली बताता है कि भाई इसको लोगों ने अपने अपने तरीके से लिया मूवमेंट को। वो कैसे लिया यहाँ पे बताते हैं कि जो खेड़ा गुजरात था वहाँ पे यार जो उनकी मतलब कि जो पीजेंट लोग थे उनसे उन टैक्स की डिमांड लोग की जो गवर्नमेंट थी हाई करने लगी। तो उन लोगों ने कहा कि भाई हम यहाँ पर आपको ज़्यादा टैक्स नहीं देंगे। उन्होंने यहाँ पे सत्याग्रह आपका चला दिया, यानी कि नॉन वायलेंट चला दिया। उसके बाद आपको आगे बताते हैं कि यहाँ पे जो कोस्ट लाइन है आपके आंध्र प्रदेश की और तमिलनाडु की, वहाँ पे आपकी बहुत सारी दुकानें होती हैं। और बताते हैं कि भाई वहाँ के जो लोग हैं जंगलों के अंदर, जो आपके आंध्रा की अगर हम बात करें तो वो जंगलों के अंदर अपनी जो आपकी पशु वगैरह होते हैं उनको चरने के लिए छोड़ देते थे बगैर उनको पैसा दिए। तो इस तरीके से कुछ वहाँ पे लोगों ने इसका इस्तेमाल करना चालू किया आपकी नॉन वायलेंस का। अब यहाँ पे आगे बताते हैं, they were protesting because the colonial state had restricted their use of forest resources in various ways. They believe that Gandhi ji would get their taxes reduced and have the forest regulations abolished. In many forest villages peasant and proclaimed Swaraj and believe that Gandhi Raj was about to be established. अब यहाँ पे बेसिकली बताते हैं कि यार तो इसी तरीके से जो लोग थे ना यार वो लोकल तरीके से देखने लगे इस मूवमेंट को। यहाँ पे बता रखा है देखो आपको, यानी कि जो आपके दोनों लोग थे, यानी कि जो वॉयलेंट भी लगा लो आप, नॉन वॉयलेंट भी लगा लो, दोनों इस मूवमेंट को लोकली लेने लगे। यानी कि भैया अगर मेरे पास में चीज़ की कमी है तो यार मैं इस अपनी इस चीज़ के लिए इस मूवमेंट को चला रहा हूँ। यानी कि लोगों के अंदर सिर्फ एक भाव नहीं था कि हमें अंग्रेज़ों को यहाँ से हटाना है। अब उनके अंदर क्या था, जो अगर हम बात करते हैं सबसे पहले इन पीजेंट लोग की, यानी कि जो आपकी गुजरात खेड़ा की थी, इनकी डिमांड थी कि भाई जो हमारे टैक्स बढ़ाए गए हैं ये कम कर दिए जाएँ। अब अगर हम आंध्रा के लोगों को ले यहाँ पे तो उनकी ये डिमांड थी कि भाई आप एक काम करो, जो हमारे पशु अब जंगल के अंदर जाते हैं चरने के लिए, उनको चरने दो, हमसे उसकी कोई फीस ना लो। अब यहाँ पे बताते हैं तो यार इसी तरीके से जो लोग थे इसको मतलब कि लोकली तरीके से लेते थे और साथ में बताते हैं कि आगे चल के यार इनका ये मानना था कि अब धीरे धीरे जो ब्रिटिश राज था वो ख़त्म हो जाएगा और फिर गांधी राज आ जाएगा, लोगों को ऐसा लग रहा था। मैं आपको पिकेट का मतलब बताता जो कि मैंने आपको बताया था पिकेटेड का। अब यहाँ पे बताते हैं पिकेट का मतलब। कहता है people protesting outside a building और shop to prevent other from entering, कि भाई किसी दुकान के बाहर, अब मानो ये कोई दुकान है, इसके बाहर आप बैठ के अगर स्ट्राइक कर रहे हो तो इस दुकान के अंदर तो कम कस्टमर जाएंगे ना, फिर कम लोग जाएंगे। तो यार इस तरीके की चीज़ को हम बोलते हैं picket. ठीक है, तो चलो यार अब बारी आती है हमारी आगे समझने की। अब कहते हैं in Sindh now in Pakistan Muslim trader and peasants were very enthusiastic about the Khilafat call in Bengal to the Khilafat non-cooperation alliance gave enormous communal unity and strength to the national movement. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई जो आपकी अगर हम सिंध की बात करें जो भी आपका पाकिस्तान के अंदर पड़ता है, वहाँ के जो मुस्लिम लीडर थे, और जो अगर हम आपके बंगाल की बात करें वहाँ के जो मुस्लिम लीडर थे, उन्होंने काफ़ी बढ़ चढ़ कर भाग लिया आपकी जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट थी इसके अंदर, और काफ़ी मतलब कि इसके अंदर अपना पूरा जी जान लगा दिया, आप एक तरीके से ये समझ सकते हो। ठीक है, अब आगे बताते हैं in Punjab the Akali agitations of the Sikhs shout to remove corrupt Mahants supported by the British from their Gurudwaras. This movement got closely identified with a non-cooperation movement in Assam. Tea gardens labor shouting Gandhiji Maharaj ki Jai demand a big increase in their wages. They left British-owned plantations and amidst declarations and they were following Gandhiji wish. Interestingly, in Assamese Vaishnava song of the period of reference to the Krishna was submitted by the Gandhi Raj Mahants, religious functionaries of the Sikh Gurdwaras. उसके बाद illegal eviction, forcibly and unlawful throwing out of tenants from the land they rent. अब यार यहाँ पे बेसिकली आप सभी को क्या बताते हैं कि भाई देखो यार, आपका जो पंजाब की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो आपके महंत थे, यानी कि जहाँ पे यार आपके जो पंजाबी लोग जाके मतलब कि अपने सिख गुरुद्वारा के अंदर पूजा करते हैं उसकी बात बेसिकली, वहाँ पे यार अंग्रेज़ों की हेल्प से जो यार आपके थोड़े ढोंगी टाइप के यहाँ पे थे ना, उनको हटाने की कोशिश की। उसके बाद बताते हैं आगे कि भाई इन लोगों ने भी फिर मतलब कि अंग्रेज़ उनको ढोंग बता के एक तरीके से हटाने की कोशिश कर रहे थे, तो यार इन्होंने इस चीज़ को as a non cooperation movement लिया, यानी कि उन्होंने सोचा कि गांधी इस बात के लिए फाइट कर रहे हैं और लोकली इस बात को लेके वो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ में इसको अटैच करने लगे। अब यहाँ पे आगे आप सभी को बताता है कि भाई आगे आपके अगर हम बात करें असम की, तो वहाँ पे यार बहुत सारे जो लोग आपके अंग्रेज़ों के खेतों में काम करते थे, यानी कि जो मतलब कहते थे कि भाई ये खेत गवर्नमेंट के हैं, इनके ऊपर हम काम कर रहे हैं ऐसा नौकर, तो यार उन्होंने कहा कि भाई जो हमारी वेजेस हैं उनको बढ़ाया जाए और गांधी महाराज की जाए, और वहाँ से छोड़ के वो लोग निकलना स्टार्ट कर देने लगे। ठीक है, तो ऐसा कुछ सीन यहाँ पे होने लगा। उसके बाद यहाँ पे मंथ्स का मतलब मैंने आप सभी को पहले बता दिया, जो इलीगल एविकेशन होता है, यानी कि भाई किसी को गैर कानूनी तरीके से किसी खेत से या फिर किसी से हटा देना जो कि वहाँ पे पहले काम कर रहा है। अब बेसिकली यार यहाँ तक हो क्या सीन रहा है, मैं समझ सकता हूँ आपके माइंड में बिल्कुल टोटली कन्फ्यूजन क्रिएट हो रखी होगी, तो उसको अब दूर करते हैं। ठीक है, अब हुआ क्या, देखो ध्यान से सुनना इस बात को, ये जो डायग्राम बनाने वाला हूँ सारे डाउट दूर कर देगा। अब देखो यार, गांधी जी ने चलाई आपकी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट।
और उन्होंने कहा कि भाई ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है ना, ये क्या होगा कि हम अंग्रेज़ों का सहयोग नहीं देंगे। और इस वजह से क्या हुआ, अगर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाई तो यार बहुत सारे लोगों ने स्कूल छोड़ दिया, बहुत सारे जो आपके वकील लोग थे उन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी। ये बात आप समझ चुकी हैं। अब ये यार छोड़ने का मतलब था कि भाई अंग्रेज़ों को हमें सपोर्ट नहीं करना यार। उन्होंने यहाँ पे जलियांवाला बाग हत्याकांड किया, उसके बाद यार यहाँ पे हमने खिलाफत में पढ़ा कि भाई जो खलीफा लोग थे अब उनके ऊपर भी वो रिस्ट्रिक्शन लगाने लगे। तो यार उन्होंने ये बात कही और यहाँ पे मूवमेंट चलने लगी। लेकिन लोगों ने इसको यहाँ पे लोकली ले लिया, यानी कि भाई उन्होंने अपने अपने तरीके से इसके बारे में सोचा। अगर हम बात करें आपकी खेड़ा की, तो मैंने पीछे बताया कि उन लोगों ने सोचा कि भाई गांधी जी का मतलब ये है कि भाई जो हम लोगों के ऊपर इन्होंने बहुत सारा टैक्स लगा रखा है ना, उस टैक्स को हटवाना है। मतलब जबकि गांधी जी ने क्या कहा था कि भाई हमें अंग्रेज़ों का विरोध करना है, उन्होंने ऐसे ऐसे काम किए हैं तो हमें क्या करना है, अंग्रेज़ों का विरोध करना है। लेकिन इन लोगों ने क्या समझा, जो खेड़ा के जो पीजेंट लोग थे उन्होंने समझा, यानी कि जो खेड़ा के उस टाइम के आपके जो लोग खेती वगैरह करते थे, उन्होंने सोचा कि भाई यहाँ पर जो टैक्स हमारा ज़्यादा लगा रखा है उसका मतलब है कि हमें टैक्स कम कराना है। यानी कि ये इन्होंने ये बात छोड़ दी कि भाई हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना है। गांधी जी का मतलब था हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ फाइट करनी है नॉन वायलेंस तरीके से, लेकिन इन्होंने समझा कि भाई गांधी जी चाहते हैं कि हमारा टैक्स कम हो। ऐसे ही अगर हम आंध्रा के लोगों की बात करें उस टाइम पे, तो जो आंध्रा के लोग थे उनकी डिमांड ये थी, मैंने आपको भी पीछे बताया था कि भाई हमारे जो पशु हैं वो जंगल के अंदर मतलब कि हम उनको चरा सकें और हमें कोई भी ना रोके, हमारे ऊपर कोई फोर्स ना हो, या फिर हम बोले कि भाई हमारे ऊपर मतलब कोई भी पैसा ना देना पड़े हमें अपने पशु चराने का। फिर उन्होंने इस बात को ऐसे अटैच किया। लेकिन गांधी जी का मतलब क्या था, गांधी जी का मतलब था कि हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना है। लेकिन ये क्या सोच रहे थे भाई, गांधी जी की बात ये है कि भाई हमारे जो पशु हैं जंगल के अंदर आराम से चर पाएँ और ये हमसे टैक्स ना ले। तो उन्होंने गवर्नमेंट के सामने डिमांड के रखी कि भाई आप हमसे टैक्स मत लो। कि गांधी जी क्या क्या चाहते थे कि भाई हम अंग्रेज़ों का बिल्कुल किसी तरीके से साथ ही ना दें, उनकी कोई बात ही ना माने। अब यार आगे हमने यहाँ पे भी देखा तो ऐसा ही कुछ सीन आपका यहाँ पे पंजाब के अंदर भी हमें देखने को मिला। उन्होंने अपने गुरुद्वारे की बात को इससे अटैच कर दिया उस टाइम पे आपकी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से। और साथ ही अगर हमने आगे चल के आपकी बात करी, जो लोग असम के अंदर आपके काम करते थे उन्होंने भी नॉन कोऑपरेशन के साथ में अटैच कर दिया। तो बेसिकली ये बात आपके यहाँ पे माइंड में क्लियर होनी चाहिए, जो मेन मुद्दे की बात है कि भाई जो आपका यहाँ पे ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट थी, इसका मतलब था कि भाई हमें अंग्रेज़ों को सहयोग नहीं देना है, यानी कि अंग्रेज़ों के साथ नहीं खड़े होना है, जो ब्रिटिश लोग हैं उनके अगेनिस्ट रहना है, यानी कि अगर वो उनका स्कूल है तो उसके अंदर नहीं जाना है। तो ऐसी कुछ मूवमेंट थी। लेकिन लोगों ने इनको अपने डिमांड को देखते हुए लोकली, यानी कि भाई अपने एरिया पे, मैंने जैसे कि पंजाब का अगर मान लो मैं हूँ तो मैंने पंजाब के एरिया, अगर मैं मान लो असम का हूँ तो मैंने अपने आप यहाँ पे देखा कि भाई हमें क्या दिक्कत हो रही है कि हमारे पशु चरने जाते हैं, उनको ये लोग चरने नहीं देते, हमसे टैक्स लेते हैं या फिर पैसा लेते हैं, तो मेरी दिक्कत ये है ना, तो मैंने अपने दिक्कत के साथ उसको अटैच कर दिया, जबकि मैंने इस बात को यहाँ पर छोड़ दिया कि हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का मतलब कुछ और था और लोगों ने इसका मतलब कुछ और समझ लिया, जिस वजह से यार यहाँ पे मतलब आप समझ सकते हैं अब कन्फ्लिक्ट हो सकते हैं। तो अब आगे बताते हैं the peoples महात्मा की अब क्या सीन हुआ आगे। अब बताते हैं we can see from the above that the sometimes people thought of Gandhi ji as a kind of Messiah as someone who could help them overcome their misery and poverty। कि भाई गांधी जी को लोग मसीहा की तरह देख रहे थे कि भाई ये हमारी गरीबी यहाँ पे दूर करने आया है। फिर बताते हैं Gandhi ji wish to build class unity not class conflict। अब यहाँ पे गांधी जी का जो उद्देश्य था वो था कि भाई मैं क्लास यूनिटी बनाऊँ, यानी कि सभी लोगों को एक साथ में यूनाइट कर दूँ, सभी को एक कर दूँ, यानी कि मैं कास्ट कन्फ्लिक्ट नहीं करना मेरे को, यानी कि भाई मुस्लिम धर्म के लोग अलग कर दिए, हिंदू के अलग कर दिए, यानी कि दो के बीच में लड़ाई नहीं करानी मेरे को, उनको यूनाइट करना है, एक करना है। Yet peasant could imagine that he would help them in their fight against zamindars and agriculture labor believe he would provide them land. At times, ordinary people credits Gandhiji with their own achievements. For instance, at the end of powerful movement, peasant of Pratapgarh in United Provinces, now Uttar Pradesh, managed to stop illegal evictions of tenants, but they felt it was Gandhiji who had won this demand for them. At one time, using Gandhiji name, tribal peasants undertook actions and did not conform to Gandhian ideas. अब यहाँ पे बताते हैं कि फिर भाई गांधी जी का मतलब था कि भाई हम सभी लोग साथ मिलके अंग्रेजों के खिलाफ लड़ें, यानी कि हमें ये नहीं करना है कि भाई अपने अपने लिए हम लोग अलग अलग लड़ेंगे। अगर हम अलग अलग लड़ेंगे, अगर हम क्लास कन्फ्लिक्ट करेंगे यहाँ पे, तो आप सभी को पता है कि फिर तो हमारा जीत पाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। लेकिन फिर वो आपको आगे चल के यही बात बताते हैं कि भाई जो गांधी जी की अचीवमेंट थी उनका नाम काफ़ी बढ़ने लगा था, तो लोग उनके नाम पर अलग अलग काम करने लगे थे। अगर हम आपके यहाँ पे उत्तर प्रदेश के बारे में आपको बता रखा है, जो कि आपका यूनाइटेड प्रोविंस था उस टाइम पर, कि भाई यहाँ पे आपकी जो इलीगल एविकेशन थी उसको रोक लगा दी गई थी। मैंने आपको पीछे बताया था कि भाई आपकी इलीगल एविकेशन क्या है, तो मैं अब दोबारा से नहीं बताने वाला, ठीक है ना। अगर मैं कुछ बातें आपको नहीं बताता ना उस टाइम पे, तो उसका मतलब ये है कि मैंने आपको उसको पहले बता रखा है। उसके बाद यार आगे फिर आपको कहते हैं कि भाई जो गांधी जी थे उनके नाम पे अब लोग, जो गांधी जी कहते थे कि भाई आपको अहिंसा के तरीके से फाइट करनी है, लेकिन कुछ लोग अब अहिंसात्मक होने लगे और वो भी गांधी जी का नाम लेने लगे, तो यार ये बात अब यहाँ पे होने लगी, ठीक है। तो यार आज के पार्ट के अंदर आप इतना ही अपने माइंड में अच्छे से बिल्कुल बैठा लो, कुछ समझ में नहीं आया तो वीडियो को बैक करके अगेन से देखो। बाकी आपको मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर, ठीक है। तो आज के इस पार्ट को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ चुकी हैं तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो पाए और वो भी नॉलेज को गेन कर पाए। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द ही, तो उसको सबसे पहले देखने के लिए चैनल subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना।